Welcome students, class 9th के आपकी poem number 6 No Men Are Foreign के एक्सप्लेनेशन जो कि हमने कॉमन तैयार किया है और उसके साथ में आपके इस पोएम के 10 क्वेश्चंस के आंसर्स भी उसी एक्सप्लेनेशन से हमने आपकी प्रिपेयर कर दिए हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने आपके रेफरेंस लिया है। These lines have been taken from James Kirkup's poem No Men Are Foreign, यानी कि प्रस्तुत पंक्तियां जेम्स किरकुप की कविता No Men Are Foreign से ली गई है। बिल्कुल कॉमन है, हर स्टेंजा के एक्सप्लेनेशन में यही लिखना है। Context, the poet tells us that no men are foreign. कवि हमें बताते हैं कि कोई भी व्यक्ति विदेशी नहीं है। We all have many similarities of body, mind, feelings, attitudes and actions. हम सभी में बहुत सारी सिमिलरिटीज यानी समानताएं हैं, चाहे वो शरीर की हो, मस्तिष्क की हो, भावनाओं की हो, या फिर हमारे एटीट्यूड्स व्यवहार की हो, एंड एक्शंस या हमारे कार्यों की हो। We all recognise, understand and love in the same manner. हम लोगों को एक ही तरीके से रिकॉग्नाइज यानी पहचानते हैं, अंडरस्टैंड समझते हैं, एंड लव और प्रेम करते हैं। अब explanation, the poet emphasises the essential oneness of all human beings. कवि यहाँ पर एम्फेसिस यानी जोर देता है, the essential यानी महत्वपूर्ण, वननेस यानी एकता की, ऑफ ऑल ह्यूमन बीइंग्स यानी सब मानव में। According to the poet the life is common in every land. कवि के अनुसार प्रत्येक लैंड यानी धरती पर देश में एक जैसा ही कॉमन जीवन है, सामान्य जीवन है। The similar, similar यानी एक जैसा, फिजिकल शारीरिक, बॉडी ऑफ ह्यूमन बीइंग्स मनुष्य की एक जैसी ही शारीरिक संरचना है, उसके अंदर ही वे ब्रिंग ब्रेथ इन श्वास लेते हैं एंड ब्रेथ आउट श्वास छोड़ते हैं, यानी एक जैसे ही श्वास लेते हैं, एक जैसे ही श्वास छोड़ते हैं। Similarly all over the world पूरे संसार में एक ही जैसे एक ही तरीके से। All people are aware of sun and air and water. सभी लोग सूरज का, धूप का, एयर हवा एंड वाटर पानी का एक जैसे ही सदुपयोग करते हैं, उपभोग करते हैं। They use these gifts of the universe similarly everywhere on the earth. वे इस ब्रह्मांड के जो गिफ्ट्स उपहार हैं उनके सिमिलरली एक जैसे ही यूज उपभोग करते हैं। एवरीवेयर ऑन the earth, इस धरती पर सभी जगह पर।
When we hate our brothers, जब हम हमारे भाइयों से नफरत करते हैं, we actually dispossess, betray and condemn ourselves, तो हम वास्तव में डिस्पोजेस लूटते हैं, वंचित करते हैं, बिट्रे धोखा देते हैं, एंड कंडेम यानी भर्त्सना करते हैं, आलोचना करते हैं आवरसेल्व्स हमारी स्वयं की। ऑल मेन आर ब्रदर्स, सभी व्यक्ति सभी इंसान भाई हैं, and to kill anyone will be like killing ourselves, दूसरों को मारना स्वयं को मारने के समान है। The outcome of war is disastrous, जो युद्ध का आउटकम, जो परिणाम है वो काफी डिजास्ट्रस यानी विनाश भरा हुआ है। It defiles, defiles यानी अपवित्र कर देता है। Our own अर्थ, हमारी अपनी पृथ्वी को, it pollute से प्रदूषित करता है, the air हवा को, by the use of fire arms, जो अग्निअस्त्र हम प्रयोग करते हैं उसके उपयोग से, and the clouds of dust, और उनके उपयोग से जो धूल के बादल उड़ते हैं उससे हम हमारा ही पर्यावरण प्रदूषित करते हैं। It keeps human beings starved for a long time, और इसको वजह से, युद्ध की वजह से लंबे समय तक मानव को, मानवता को भूखे मरना पड़ता है, इसकी पीड़ा को झेलना पड़ता है। So the poet tells us, इसलिए कवि हमें बताता है that God made us all the same, कि भगवान ने, ईश्वर ने हमें एक जैसा बनाया है। Then how can we hate each other, तो हम एक दूसरे से किस प्रकार नफरत कर सकते हैं। We should live with love and brotherhood, हम सबको प्यार और भाईचारे से रहना चाहिए। Strength can be won only by love, क्योंकि ताकत को सिर्फ प्रेम से ही जीता जा सकता है। अब आपको क्या करना है, ये हमने कॉमन एक्सप्लेनेशन बनाई है, लेकिन आप ध्यान रखें जो लास्ट के आपके दो स्टेंजा हैं उन दो स्टेंजा में आपको ध्यान देना है। आपको ये वाली जो यहाँ है when we hate से लेकर और आपको लिखना है लास्ट तक, लव तक लिखना है। लास्ट के दो स्टेंजा में आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक लिखना है और पहले वाले जितने भी स्टेंजा हैं उनमें आपको यहाँ तक लिखना है। एक और बात बहुत इंपॉर्टेंट, सब में ये वाली लाइन कॉमन है जो दसवें आंसर में आ रही है, दसवें क्वेश्चन के में, सो the poet से लेकर लव तक, यानी कि ये जो आपका स्टेंजा यहाँ खत्म हो रहा है, जो एक्सप्लेनेशन पहले के स्टेंजा की खत्म हो रही है यहाँ पर, इसमें भी आपको ये वाली लाइन ऐड करनी है सो से लेकर और लव तक की। और बाद के जो दो स्टेंजा हैं जिनकी कॉमन है उसमें भी यहाँ से लेकर आपको यहाँ तक पूरा लिखना है। रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट सेम रहेगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर्स की तरफ। पहला question, what is the theme, message, central idea of the poem. इस कविता की थीम, विषय वस्तु, मैसेज, संदेश और सेंट्रल आइडिया, केंद्रीय भाव क्या है। वैसे अलग-अलग क्वेश्चन बनते हैं लेकिन मैंने कॉमन बना दिया है और इनका आपके सेम आंसर है यहां से लेकर यहां तक।
क्वेश्चन नंबर टू आपके, how can you say that no man are foreign, आप कैसे कह सकते हैं कि कोई भी व्यक्ति विदेशी नहीं है। सेम आंसर है यहां से लेकर यहां तक। Question number three, how does the poet suggest that all people on the earth are same, कवि किस प्रकार सजेस्ट सुझाता है, में सुझाव देता है कि पृथ्वी पर सब लोग एक जैसे ही हैं। इसके बाद में question number four, how according to the poet is life common in every land, प्रत्येक देश में कवि के अनुसार जीवन एक जैसा कैसे है, सामान्य कैसे है। और इसके बाद में आपके question number five, explain a single body breath, इस लाइन को आप एक्सप्लेन कीजिए कि एक जैसा ही शरीर श्वास लेता है। और question number six, what does they too aware of sun and air and water signify, जो ये पंक्ति है वे भी वैसा ही उपभोग करते हैं सूरज का, हवा का और पानी का। क्या ये पंक्ति क्या स्पष्ट करती है? तो आपको तीन से लेकर और ये क्वेश्चन नंबर सिक्स तक थ्री फोर फाइव सिक्स छः का यानी कि चार का, थ्री फोर फाइव सिक्स चार का मिलाकर क्वेश्चन नंबर थ्री से लेकर सिक्स तक का सेम आंसर है और वो आंसर है यहाँ से लेकर अर्थ तक आपको लिख देना है, अलग से हटने की जरूरत नहीं है। Question number seven, what do we actually do when we hate our brothers, हम क्या करते हैं वास्तव में जब हम हमारे भाइयों से ही नफरत करते हैं। इसका आंसर आपको यहां से लेकर यहां तक लिख देना है। Question number eight, what is the outcome of a war, एक युद्ध की क्या परिणति होती है, क्या अंजाम होता है, क्या परिणाम होता है। और क्वेश्चन नंबर एट के साथ question number nine, how do we defile the human earth, इस मानव की पृथ्वी को जहां इंसान निवास करते हैं हम कैसे डिफाइल यानी प्रदूषित करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एट और नाइन का आंसर आपको सेम मिल जाएगा यहां से लेकर यहां तक। Question number ten, how can strength be won, ताकत को किस प्रकार जीता जा सकता है। तो इसमें आपको क्या करना है, यहां से लेकर और लास्ट तक आपको लिखना है, लेकिन विशेष ध्यान दें इसमें आप दस से लिखें, यानी जब आप व्याख्या लिखे तो सौ से ही लिखें, लेकिन जब आप आंसर लिखे दसवें का तो आप इसका आंसर सौ से न लिखकर दस से लिखे, मैंने अंडरलाइन कर दिया है। इस प्रकार कॉमन एक्सप्लेनेशन, रेफरेंस, कॉन्टेक्स्ट हमने प्रिपेयर किए और इसी में से दस क्वेश्चंस के आंसर्स भी आपके लिए प्रिपेयर किए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने साथी स्टूडेंट्स को भी जरूर शेयर करें, जरूर लाइक करें और अपने चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Friends, thank you.